Welcome back to channel dear student. देखिए इंग्लिश का ये मॉक टेस्ट नंबर आठवां है। आपको पता है कि एयरफोर्स का एग्ज़ाम आने वाला है और सिर्फ आपके पास एक या डेढ़ महीने कह सकते हैं बचा हुआ है। मैं बार बार एक चीज़ कहता हूँ कि आप डेली प्रैक्टिस सेट सॉल्व करते रहिए। देखिए साल का ये अंतिम चल रहा है, यानी कि अब ये समझिए कि नवंबर महीना ख़त्म ही होने वाला है, दिसंबर बचा हुआ है। एक महीने के लिए मैं बार बार बोल रहा हूँ कि आप सब कुछ भूल जाइए, सिर्फ पढ़ाई पे फोकस कीजिए। बस एक महीने के अंदर ही आपको सिलेक्शन मिल जाएगा। यही वो महीना है जिसमें आपको अपने आप में इम्प्रूव करके आपको सिलेक्शन पाना है, ठीक है। तो इसके लिए आपको डेली प्रैक्टिस सेट अगर सॉल्व करते हैं, आज से शुरू कर देते हैं, तो आपके एग्ज़ाम आने आने तक तीस मॉक टेस्ट आप सॉल्व कर पाएंगे। और इसीलिए हम खुद भी कराते हैं ताकि आप अपने से न कर सकें तो एटलीस्ट ठंडी का समय है, आप ईयरफोन लगा के अपना मोबाइल फ़ोन रख करके एक कॉपी लेकर के आप बैठ के हमारे साथ मॉक टेस्ट सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर देखिए वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन से शुरू करते हैं आज की क्लास को। पहला जो आपके सामने वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन है, बताइएगा यहाँ पर कौन सा ऑप्शन सही होगा, ठीक है। एक्सरसाइजिंग अ कंपेलिंग चार्म, इसका क्या होगा वन वर्ड में बताइए। एक्सरसाइजिंग अ कंपेलिंग चार्म, तो यहाँ पर देखिए ऑप्शन नंबर क्या सही हो जाएगा, सी सही हो जाएगा। क्या हो जाएगा, सी, ठीक है। करिज्मेटिक, करिज्मेटिक का मतलब क्या होता है या एक्सरसाइजिंग अ कंपेलिंग चार्म का मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है ना कि बहुत ही अट्रैक्टिव, या कह सकते हैं बहुत ही मैजिक। ऐसे लोग होते हैं ना जो थी, जो लोग बहुत ही क्या होते हैं, कॉस्मेटिक पर्सनालिटी के होते हैं, बहुत ही अट्रैक्टिव पर्सनालिटी के होते हैं, बहुत ही मैजिक पर्सनालिटी के होते हैं, ठीक है। उनको बोलते हैं एक्सरसाइजिंग अ कंपेलिंग चार्म, ठीक है। बाकी तो देखिए अनइंस्पायरिंग का मतलब भी क्या होता है, बोरिंग होता है, है ना। वैपिड का भी मतलब बोरिंग होता है, और डिसमिसिव का मतलब भी होता है निंदनीय। इसका मतलब क्या होता है, डिसमिसिव का मतलब निंदनीय। आगे बढ़ते हैं, देखिए इन सब महत्वपूर्ण शब्दों को आप लिखते चलेंगे तो आपके लिए थोड़ा सा आसानी होगी, और वैसे भी आप देख सकते हैं अगर आपको लिखने का मन नहीं कर रहा है तो। आइए देखते हैं अगला जो आपके सामने वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन से क्वेश्चन है वो है डाइवर्स इन कैरेक्टर और event. Diverse in character और इवेंट, इसको सिंपली याद करना है ऐसे। देखिए डाइवर्स का मतलब क्या होता है, तरह तरह के। डाइवर्स का मतलब तरह तरह के, ठीक है, तरह तरह के कैरेक्टर या तरह तरह के इवेंट। तो क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ठीक है। हेटेरोजेनस, हेटेरोजेनस का मतलब होता है तरह तरह के कैरेक्टर या फिर इवेंट्स। देखिए एक होता है हेटेरोजेनस जिसका मतलब होता है तरह तरह के, और इसी का उल्टा है होमोजेनस जिसका मतलब होता है एक तरह के। एक तो होता है ना कि तरह तरह के, एक होता है एक तरह के, ठीक है। तो बाकी के आगे बढ़ते हैं, ठीक है। नेक्स्ट की तरफ बढ़ते देखिए नरेशन से एक क्वेश्चन है आपके सामने, और देखिए आपका जो है कि नरेशन में गलत नहीं होना चाहिए। नरेशन या वॉइस हुआ, आप क्लास नाइन्थ से पढ़ते आ रहे हैं तो गलत नहीं होना चाहिए। आइए देखते हैं इसको कैसे सॉल्व करेंगे। The philosopher said comma inverted comma hard labour is one of the basic requirements of success. बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जिनका सही हो जाएगा कमेंट बॉक्स में जय हिंद लिखिएगा।
चलिए आपके पास समय है और आप ऑप्शन देख लीजिए, इसलिए आपको समय दिए हैं। बहुत ही ब्रिलियंट होंगे अगर आप ये क्वेश्चन सही करेंगे तो। देखिए फिलोसोफर ने कहा कि hard labour is one of the basic requirement of success, क्योंकि देखिए सफलता के लिए हार्ड लेबर जो है कि एक बहुत ही बेसिक ज़रूरत है। तो ये जो बात उसने कहा फिलोसोफर ने, ये तो बात बिल्कुल सही है ना, यूनिवर्सल ट्रूथ है ना। इसमें तो सेंटेंस में कोई चेंजेस नहीं होगा, इसके टेंस में कोई परिवर्तन नहीं होगा, क्योंकि बात सही है, यूनिवर्सल ट्रूथ है भाई। बेसिक ज़रूरत तो है ना सक्सेस के लिए, आप बैठे बैठे तो सक्सेस होंगे नहीं। तो यहाँ पर टेंस नहीं, देखिए ऑप्शन बी में टेंस चेंज कर दिया गया, वाज कर दिया गया है, और सी में भी वाज कर दिया गया है। तो दोनों ऑप्शन यहाँ पर क्या हो जाएंगे, गलत हो जाएंगे। अब बात करते हैं ऑप्शन ए सही है सर या ऑप्शन डी सही है। अब देखिए टोल्ड में बदल दिया है और सैड को टोल्ड में नहीं बदलेंगे। सैड को टोल्ड में तब बदलते हैं जब आगे कुछ लिखा होता है, मतलब जैसे सैड टू मी या सैड टू हर या सैड टू राम, मतलब कोई आगे ऑब्जेक्ट होना चाहिए। तो यहाँ पर ए भी ऑप्शन गलत हो गया, तीनों गलत हो गए, तो ऑप्शन डी सही हो जाएगा। बात समझ में आ गई ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। सजेशन लगा सकते हैं भाई, सजेशन दे रहा है फिलोसोफर है, क्लियर। अच्छा अगला क्वेश्चन है कि turn around he told her, ये भी कठिन क्वेश्चन। अच्छा पिछला क्वेश्चन क्या आपका सही था? कमेंट बॉक्स में अपना नाम तो आएगा ही, लिख दीजिए कि हाँ सर सही था, समझ जाएंगे कि हम तीसरा क्वेश्चन आपका सही था। चलिए चौथा क्वेश्चन है। देखिए इस प्रकार के क्वेश्चन को सबसे पहले देखते हैं कि कामा इन्वर्टेड कामा की जगह क्या हम लगाएंगे, टू लगाएंगे, ठीक ना। तो देखिए सबसे पहले हम खारिज कर देते हैं बाकी के क्वेश्चनों को, ये बताते हुए कि ऑप्शन नंबर बी सही ही asked her comma inverted comma की जगह टू टर्न अराउंड, ठीक है। देखिए पहला ऑप्शन तो ऐसे ही गलत है, देखने में ही लग रहा है ही टोल्ड कहाँ से आ गया, ये भी गलत है। और आस्क्ड टर्न नहीं होगा, ठीक है। और आस्क्ड के साथ टू नहीं लगता है, सी में देखिए आस्क के साथ टू लगाए, गलत है, ठीक ना। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, बी से हो जाएगा। अच्छा आस्क का मतलब यहाँ पर समझिएगा, आस्क का मतलब कहना भी होता है। आस्क मतलब हमने पहले भी बताया, जब पहला मॉक टेस्ट आप सॉल्व किए होंगे इसके पहले, तो हमने बताया था कि आस्क का मतलब कहना भी होता है, ठीक है। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा, बी सही हो जाएगा, कोई डाउट नहीं होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ लेते हैं। वॉइस से क्वेश्चन आपके सामने है। देखिए I would advise you not to get on the wrong side of your boss. समय ले लीजिए, देख लीजिए कौन सा ऑप्शन सही है। It would be advised, क्या होगा? देखिए it would be नहीं होगा, एक चीज़ समझिएगा। पहले देखिए इट से तो होगा नहीं, दूसरा बी में भी it would be लिया है, ये भी गलत है। सी में you should be, सी सही हो सकता है। डी में देखते हैं माई एडवाइस, ये भी गलत है, ऑप्शन सी सही है। अब सब बताइए सर सी कैसे सही है? देखिए आई यहाँ पर क्या है, सब्जेक्ट है, वुड एडवाइस क्या है, क्या है ये वर्ब है, ठीक है। और यू क्या है, ऑब्जेक्ट है। हमें ऑब्जेक्ट खोजना है ना, पैसिव वॉइस बनाने के, के लिए हमें ऑब्जेक्ट चाहिए ना, ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट बनाते हैं पैसिव वॉइस में। तो यहाँ पर ऑब्जेक्ट you है तो यू से बनाएंगे ना, तो ये इट से बनाए हैं सब गलत है। यहाँ पर माई एडवाइस से बनाए ये भी गलत है। तो you would be advised, अब देखिए वुड बी के साथ वी का वर्ब का थर्ड फॉर्म लगा, ये भी सही है। बाय मी, आई का हमने ऑब्जेक्ट बना दिया, मी कर दिया, not to get on the wrong side of your boss, ठीक है, ऑप्शन सी सही है। आगे बढ़ लेते हैं। अगला भी क्वेश्चन जो है कि वॉइस से है। यहाँ पर देखिए, I owe a big debt of gratitude to my mentor Miss Pallavi Dutta. बताइए क्या होगा यहाँ पर? कह रहा है ना कि मैं अपने मेंटर का क्या हूँ, आभारी हूँ। अच्छा देखिए यहाँ पर इसको देखने के बाद पता चल रहा है ना कि जो सेंटेंस है वो क्या है, सिंपल प्रेजेंट में है। तो देखिए वॉइस में टेंस नहीं बदलता है, ध्यान देंगे। तो ऑप्शन ए देखते हैं तो सर ऑप्शन ए में हैड बीन कर दिए हैं, टेंस बदल दिए हैं, गलत है भाई, सिंपल प्रेजेंट में है ना, तो टेंस तो चेंज नहीं होगा। देखिए बी में भी वॉज कर दिए, ये भी गलत हो गया, चेंज कर दिए, इसमें फ्यूचर कर दिए प्रेजेंट को, तो तीनों में टेंस बदल दिए, तीनों ऑप्शन गलत हो जाएगा। ऑप्शन डी ऑटोमेटिक सही होगा, भाई तीन हट गए तो चौथा ऑटोमेटिक सही है। अब क्यों सही है ये भी समझ लीजिए। देखिए यहाँ पर सिंपल प्रेजेंट था तो इसलिए हमने इज़ लगा दिया, इज़ के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म, और उसके बाद बाई आई को हमने मी कर दिया। क्लियर, कहानी समझ में आ गई। आगे बढ़ते हैं। अगला देखिए सिनोनिम से क्वेश्चन आपके सामने है, बहुत ही प्यारा सा क्वेश्चन है। क्या लिखा हुआ है, हेलोड लिखा हुआ है। हेलोड का मतलब होता है बहुत ही पवित्र या हॉली कह सकते हैं। हॉली का मतलब क्या होता है, पवित्र। जब भी हॉली की बात आती है तो हमें हॉली सिटी का याद आता है, हॉली सिटी वाराणसी। खैर पवित्र है वाराणसी, है ना। तो हॉली, अब देखिए हॉली का मतलब क्या होता है, पवित्र। हेलोड का भी मतलब क्या होता है, पवित्र। इसका सिनोनिम ढूंढ के बताइए। जी हाँ, ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, सी सही हो जाएगा, सक्रीड। सक्रीड का भी मतलब होता है पवित्र, ऑप्शन सी सही हो जाएगा। बाकी को देखिए हिस्टोरिकल इंपॉर्टेंट शब्द याद रखेंगे। हिस्टोरिकल का मतलब क्या होता है, ऐतिहासिक, और एंशियंट का मतलब क्या होता है, पुराना। नेक्स्ट यहाँ पर देखिए आपके सामने जो शब्द आ गया है यहाँ पर बताइए, अफ्लिक्शन लिखा हुआ है। क्या लिखा हुआ है सर, अफ्लिक्शन। अफ्लिक्शन का मतलब होता है दुख दर्द। क्या होता है, दुख दर्द, सफरिंग, है ना। तो प्रॉब्लम नहीं होगा, है ना। प्रॉब्लम तो बहुत सारे हो सकते हैं, लेकिन एक क्या होता है ना कि एक दुख होता है जो कि सफ़र कर रहे होते हैं लोग, झेल रहे होते हैं उस टाइप के दुख। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा हार्डशिप। हार्डशिप का भी मतलब क्या होता है, दुख दर्द या सफरिंग कह सकते हैं। नेक्स्ट की तरफ बढ़ते हैं, एंटोनिम, बहुत इंपॉर्टेंट एंटोनिम आपके सामने है। ये जो शब्द लिखा हुआ है उसका नाम है डिफाइंड। क्या लिखा हुआ है, डिफाइंड। डिफाइंड का मतलब होता है विरोध करना। क्या होता है, विरोध करना, ठीक ना। तो क्या हो जाएगा इसका उल्टा क्या हो जाएगा, विरोध करना का यहाँ पर एंटोनिम हमें चाहिए ना, उल्टा चाहिए ना। एंटोनिम का मतलब क्या होता है, उल्टा चाहिए, तो ओबीडिएंट हो जाएगा, ऑप्शन ए सही हो जाएगा। देखिए एक है विरोध कर रहा है और दूसरा क्या है, ओबीडिएंट का मतलब मानना होता है ना भाई, कोई चीज़ का कोई पॉइंट का आप विरोध कर रहे हैं, इसका उल्टा क्या है, आप उसको मान रहे हैं। क्लियर। नेक्स्ट की तरफ बढ़ लेते हैं। देखिए ये भी एंटोनिम है, क्या लिखा हुआ है, सर्विट्यूड, सर्विट्यूड का मतलब होता है गुलामी। सर्विट्यूड का मतलब क्या होता है? गुलामी। इसका उल्टा क्या हो जाएगा? फ्रीडम। क्या हो जाएगा? फ्रीडम, यानी कि आज़ादी। बाकी बांडेज का मतलब समझते हैं, बांडेज का मतलब भी क्या होता है? गुलामी होता है। रिटायरमेंट का मतलब समझ ही रहे हैं। टर्मिनेशन का मतलब होता है ख़त्म कर देना, एंड कर देना। टर्मिनेटर मूवी है ना, ख़त्म कर देना, एंड कर देना, बर्बाद कर देना, डिस्ट्रॉय। नेक्स्ट है देखिए मेक अ किलिंग। अब बताइए इसका क्या होगा ईडियम आपके सामने, मेक अ किलिंग। किल ये वहाँ मारने के सेंस में नहीं है। देखिए मारना क्या होता है, एक होता है बीट, बीट का मतलब होता है पीटना, है ना, और एक होता है किल। बीट का मतलब ऐसे पीट दिए, स्लैप। अच्छा देखिए किल का मतलब क्या होता है, किल का मतलब होता है जान से मारना, लेकिन यहाँ पर वो सेंस नहीं है भाई। ईडियम में तो लिखा कुछ और जाए तो उसका मतलब कुछ और होता है, तभी तो ईडियम है। मेक अ किलिंग का मतलब होता है ना dear student, make money quickly, यानी कि बहुत तेज़ी से पैसे बनाना, है ना। कुछ लोग होते हैं बहुत तेज़ी से पैसे बना लेते हैं अपनी लाइफ में, 20 साल, 22 साल, 25 साल, 30 साल में बहुत कुछ अचीव कर लेते हैं, बहुत पैसे कमा लेते हैं, उसको बोलते हैं मेक अ किलिंग, बहुत तेज़ी से, है ना, मतलब 20-30 की उम्र में ही कह सकते हैं, या साल दो साल में कोई तैयार कर लिया, that is make a killing, ठीक है। नेक्स्ट देखिए wet his whistle, wet his whistle बताइए क्या होगा इसका। यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा have a drink. Wet whistle का मतलब क्या होता है, have a drink, यानी कि पीना। देखिए वो इसको ऐसे याद रखेंगे ना कि वह इतना पी लिया कि उसका विसिल ही क्या हो गया, वेट हो गया। विसिल का मतलब सीटी बजाना होता है। अच्छा ये बताइए, जो ज़्यादा पी लेगा वो सीटी उससे बजेगा? नहीं बजेगा ना, तो ऐसे भी याद कर लेते हैं ना। वेट his whistle का मतलब क्या होता है, have a drink, ठीक है। चलिए फिलहाल के लिए इतना ही। उम्मीद है कि आपको ये चीज़ें समझ में आई होंगी। डियर स्टूडेंट, मैं आपसे बार-बार रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि एक महीने का समय है, ध्यान से पढ़िए। कोई भी डाउट है तो कमेंट बॉक्स में पूछ लीजिए। इस वीडियो को अभी तक देख रहे हैं, मेरी आवाज़ सुन रहे हैं तो ज़रूर लाइक करें और एक कमेंट में जय हिंद खूबसूरत लिख दीजिए, ताकि आपका भी जोश बना रहे और हमें भी मोटिवेशन मिलता रहे। मिलेंगे फिर अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।